अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, unit 24 का थ्योरम हमने पढ़ा था। अब उस थ्योरम को हम यूटिलाइज़ करेंगे exercise 24.1 में कि इन triangle ABC, एक triangle ABC हमें गिवन है जिसमें DE जो है वो पैरेलल है AB साइड की। अब अगर एक साइड के पैरेलल कोई लाइन है जो कि दूसरी दो लाइंस को डिवाइड कर रही हो, जैसे DE जो है वो AC को डिवाइड कर रही है, DE जो है वो BC को डिवाइड कर रही है, D पॉइंट पे, ये E पॉइंट पे, और ये पैरेलल है AB के, तो अकॉर्डिंग टू थ्योरम हमने चलना है। यहाँ पे डिस्टेंसेस हमें गिवन है, AE का 5 सेंटीमीटर, BD का 6, DC का 12, और फाइंड करना है CE का डिस्टेंस। तो according to the theorem a line DE parallel to a side AB of the triangle ABC will divide other two sides proportionally. ये थ्योरम कहता है proportionally डिवाइड करेगी, मतलब BD और DC का जो रेशियो होगा वो होगा बराबर AE और EC के रेशियो के। यही हमने थ्योरम में भी यही चीज़ जो है वो की थी। तो BD है 6, DC है 12, 6 और 12, AE 5, ये जो है वो क्वेश्चन मार्क EC हमें मालूम करना है। तो EC को 6 से मल्टीप्लाई करें, 12 को 5 से क्रॉस मल्टीप्लाई, तो EC यहाँ पे रखें, 6 इस तरफ आके होगा डिवाइड, 5 12 60 हो गया, तो EC आपको मिला 10 centimetre. Similarly question number 2 भी इसी के जैसा ही है। इसमें भी आपको एक triangle जो है वो ABC के नाम से गिवन है, जिसमें PQ जो है वो पैरेलल है BC के, ये दोनों आपस में पैरेलल हैं, तो इनका रेशियो और इनका रेशियो ये आपस में बराबर हो जाएगा। देखिए अकॉर्डिंग टू थ्योरम हमने क्या लिखा है कि AQ ratio QC, आप चाहें तो QC AQ इस तरह उठा सकते हो, फिर दूसरी साइड आपने PB और AP को जो है वो लेना पड़ेगा, ठीक है ना। तो PQ parallel to BC, so according to theorem ये हमने proportionally इनका जो है वो बराबर रखा है। तो इनकी वैल्यूज़ भी गिवन है हमें, five x minus three, two, three, ये जिसकी भी जो वैल्यू है वो हम पुट करेंगे। AQ की वैल्यू है टू एक्स प्लस वन और QC की वैल्यू है 3, AP की वैल्यू है फाइव एक्स माइनस थ्री और PB की वैल्यू है 2। क्रॉस मल्टीप्लाई किया हमने टू टू ज़ा फोर एक्स, टू वन ज़ा टू, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, थ्री थ्री ज़ा नाइन। ये फोर एक्स उस तरफ गया माइनस का हुआ, माइनस का नाइन इस तरफ आया प्लस का, तो two plus nine eleven, fifteen x minus four x eleven x, eleven इस तरफ आके डिवाइड हुआ तो एक्स की वैल्यू आपको मिल गई वन। थ्योरम आपको जहन पे हो, थ्योरम आपको जो है वो यूज़ करना होगा, तभी आपके पास ये क्वेश्चंस इजी हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री है, prove that the line drawn parallel to the parallel sides. Prove करें कि एक लाइन जो कि बनी हुई है पैरेलल है, किसके पैरेलल है? To the parallel sides of the trapzium, trapzium के पैरेलल साइड्स के पैरेलल है। trapzium वो होता है कि जिसके अंदर, अ, ये क्वाड्रिलेटरल होता है, जिसकी चार साइड्स होती हैं, जिसकी आमने सामने वाली साइड्स में से एक पेयर जो है वो पैरेलल होता है, दूसरा पेयर पैरेलल नहीं होता। जैसे अभी डी सी ए बी हमने लिया है parallel in trapzium A P C D, A B हमने लिया है पैरेलल टू डी सी। तो कह रहा है कि एक लाइन है जो कि उन्हीं पैरेलल साइड्स के पैरेलल आती है और वो डिवाइड करती है नॉन पैरेलल साइड्स को। ये ई एफ हमने जो है वो बनाई है जो कि पैरेलल है ए बी के भी और डी सी के भी, ठीक है। तो ये ई एफ जो है इस ए डी को और सी बी को यानी नॉन पैरेलल साइड्स को जो है वो डिवाइड करती है proportionally. E F divides non parallel sides A D and B C at E and F. E point पे डिवाइड कर रहा है ए डी को और सी बी को एफ पॉइंट पे। तो प्रूव ये करना है कि भाई ये, अ, है तो पैरेलल इन दोनों के, लेकिन अब इन दोनों लाइंस को ए डी और सी बी को proportionally डिवाइड कर रही है, मतलब D E ratio E A बराबर है C F ratio F B. ये हमें प्रूव करना है। अब देखें कि हमने जो पहले क्वेश्चन इस तरह के किए या थ्योरम जो किया था उसमें triangle था हमारे पास, ठीक है ना। तो अभी हम पहले यहाँ से triangle जो है वो हासिल करेंगे। वो कंस्ट्रक्शन हम ये करें कि डी और बी को हम मिला रहे हैं, डी और बी को आप क्या करें, ज्वाइन कर दें to get triangle A D B, A D B triangle मिल जाए और triangle डी बी सी आपके पास आ जाए। तो अब इन दो ट्राइंगल्स को अलग-अलग से हम जो है वो देखेंगे। तो पहले हम देख रहे हैं कि triangle ए डी बी के अंदर, in triangle A D B, A D B triangle के अंदर आप देखें कि ये एक ई पॉइंट है, ये यहाँ पे डी बी लाइन के किसी भी पॉइंट, मिसाल के तौर पे ओ पॉइंट आप ले लें, ठीक है ना। तो ई ओ जो है ये पैरेलल है किसके, ए बी के, क्योंकि ये ई एफ थी पूरी लाइन जिसका ई ओ जो है वो एक हिस्सा है उसी लाइन का, तो ये ए बी के क्या होगा, पैरेलल होगा। तो थ्योरम हमने ये पढ़ा है कि अगर किसी भी triangle के अंदर, अ, दो लाइंस को डिवाइड करने वाली लाइन ई ओ मिसाल के तौर पे अगर पैरेलल है तीसरी लाइन के, तो ये ई ओ जो है वो इन दोनों को proportionally डिवाइड करेगा, यानी D E ratio E A जो है वो बराबर होगा D O ratio O B के। triangle के अंदर हमने थ्योरम पढ़ा था, तो अभी हम triangle का ही हवाला दे रहे हैं प्रोपोर्शनल थ्योरम का। सिमिलरली दूसरे triangle में, triangle D B C, D B C triangle में भी ओ एफ जो है वो पैरेलल है डी सी के, क्योंकि ये ई एफ पूरी लाइन इन दोनों के पैरेलल हमें गिवन थी। तो आप लिखोगे कि ओ एफ जो है वो जैसे कि पैरेलल है डी सी के, तो triangle D B C में डी ओ ओ बी का रेशियो बराबर होगा सी एफ एफ बी के। ठीक है, थ्योरम ऑफ प्रोपोर्शनलिटी। अब इन दोनों का रेशियो इसके बराबर, इन दोनों का रेशियो इसके बराबर, तो डी ई ई ए का रेशियो आप लिखोगे C F ratio F B के, D E ratio E A, C F ratio F B, क्योंकि ट्रांजिटिव प्रॉपर्टी पे, क्योंकि दोनों जो है वो इसके बराबर हैं। तो ये प्रूव हो गया कि ई एफ जो है वो डी ए और सी बी जो कि नॉन पैरेलल साइड्स हैं उनको जो है वो proportionally डिवाइड कर रही है। क्वेश्चन नंबर 4 है हमारे पास, prove that the line segment drawn through the mid point of a side of a triangle. कि एक लाइन सेगमेंट हम ड्रा करें कहाँ से, through the mid point of side of a triangle. तो गिवन triangle ए बी सी है हमारे पास, ये हमने ड्रा किया हुआ है। तो triangle की किसी भी एक साइड का मिड पॉइंट लेना है आपने, क्योंकि एक लाइन सेगमेंट जो ड्रा करना है mid point of side of a triangle. तो डी जो है वो हम मिड पॉइंट ले रहे हैं ए सी साइड का, यहाँ से हम एक लाइन सेगमेंट ड्रा कर रहे हैं। तो वो इस तरह ड्रा करना है कि वो पैरेलल हो टू एन अदर साइड। तो ये डी से लेके हम जो सेगमेंट बनाएंगे तो वो ए सी या सी बी के तो पैरेलल नहीं होगा, वो पैरेलल हम करेंगे इस ए बी साइड के। तो यहाँ से ई तक हमने इसको बनाया जो कि पैरेलल है किसके, ए बी के। तो कह रहा है कि वो लाइन सेगमेंट जो कि एक साइड के मिड पॉइंट से होके आ रहा है और एक साइड के पैरेलल आ रहा है, to another side, bisect the third side, जो तीसरी साइड रहती है उसको वो करेगी बाइसेक्ट। तो ये हमें प्रूव करना है कि सी ई और ई बी जो है डिस्टेंस आपस में बराबर है, कि बाइसेक्ट करेगी डी ई इसको सी बी को, तो मतलब ये मिड पॉइंट होगा और ये दोनों बराबर होंगे, तो ये साबित करना है। तो सी डी बराबर डी ए के है, D E parallel A B के है। प्रूव करना है कि भाई C E is congruent to E B या बराबर है ई बी के, सही है। तो स्टेटमेंट हम दे रहे हैं कि triangle ए बी सी के अंदर जो है वो डी ई पैरेलल है ए बी के। अगर डी ई ए बी के पैरेलल है तो ये डी ई जो है वो ए सी और सी बी को proportionally डिवाइड करेगा, will divide A C and C B proportionally. ये थ्योरम ऑफ प्रोपोर्शनलिटी है, ये हमने पढ़ा हुआ है, हमने प्रूव भी किया हुआ है, तो उसको हम यूज़ करेंगे। हम लिखेंगे कि सी डी और डी ए का रेशो बराबर होगा सी ई और ई बी के रेशो के। अगर ये डी पैरेलल है ए बी के तो, तो वो तो हमने इसको पैरेलल कंस्ट्रक्ट किया हुआ है, उसने हमें कहा भी था कि ये पैरेलल है। तो सी डी की जगह पे हमने रखा है डी ए, सी डी की जगह पे हमने रख दिया डी ए, क्योंकि सी डी और डी ए जो है वो क्या है आपस में बराबर हैं, और बराबर की उस साइड सी ई ई बी हमने सेम रखा, तो D A upon measurement of D A, ये दोनों लेंथ बराबर हैं तो डिवाइड होंगी तो जवाब वन ही बचेगा हमारे पास। तो ई बी यहाँ पे डिवाइड हो रहा है, इस तरह आगे वन से मल्टीप्लाई होगा, तो measurement of E B is equal to measurement of C E, E B C E बराबर प्रूव हो गया हमारे पास। क्वेश्चन नंबर फाइव है, इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है। Prove that the line which divides the non parallel sides of a trapzium, कि एक लाइन है जो कि नॉन पैरेलल साइड्स को proportionally डिवाइड कर रही है, is parallel to the third side. अब इससे पहले जो हमने किया था वो ये किया था कि जो एक लाइन है जो कि पैरेलल साइड्स के पैरेलल लाइन है वो इन दोनों को proportionally डिवाइड करेगी, ठीक है ना। अभी ये कह रहा है कि भाई जो एक लाइन है जो कि नॉन पैरेलल साइड्स को proportionally डिवाइड कर रही है, ठीक है ना, इस तरह, यानी यहाँ से एक लाइन है मिसाल के तौर पे, ई एफ हम निकालें line, E F divides A D and B C. अब A B C D trapzium है, ए बी पैरेलल है डी सी के और A D non parallel to B C, तो वो लाइन जो कि नॉन पैरेलल साइड को प्रोपोर्शनल डिवाइड करे तो उसको हम ई एफ का नाम दे रहे हैं। ये ई पॉइंट, यहाँ पे एफ पॉइंट, ठीक है ना। तो ये ई एफ जो है ये ए डी और सी बी को proportionally डिवाइड कर रही है, वो गिवन है हमारे पास। तो आप लिखोगे कि D E ratio E A is equal to C F ratio F B. Prove ये करना है कि भाई ई एफ जो है वो पैरेलल होगा डी सी के या ए बी के। Line which divides non parallel side of a trapezium proportionally is parallel to the third side. Third side मतलब या डी सी के कह लो पैरेलल प्रूव करो या इसको ए बी के, अ, जो है वो पैरेलल प्रूव करो, क्योंकि ए बी और डी सी जो है वो आपस में पैरेलल हैं ही, तो आप किसी एक के बराबर उसको प्रूव कर लें कि वही वो उसके पैरेलल है। तो स्टेटमेंट हम दे रहे हैं कि E F divides A D, E F divides A D and B C proportionally. तो D E ratio E A, C F ratio F P, ये सारा हमें जो है वो गिवन है। तो थ्योरम तो ये था कि भाई अगर ये इसके पैरेलल है तो इनको proportionally डिवाइड करेगा। अब थ्योरम के कन्वर्स बात हो रही है कि अगर ये proportionally डिवाइड कर रही है इसको तो ये थ्योरम का कन्वर्स कहलाएगा। आप कहोगे कि भाई अगर ये proportionally डिवाइड कर रही है ई एफ, तो ई एफ जो है वो ए बी के या डी सी के जो है वो ऑब्वियसली जो है वो पैरेलल होगा। ये converse of the theorem of proportionality होगा। E F is parallel to A B, ठीक है ना। तो given, uh, sorry, E F parallel to A B converse of theorem, but A B is parallel to D C. A B parallel किसके है? डी सी के है। Given one pair of opposite sides is parallel, उसका एक अपोजिट पेयर जो है वो पैरेलल गिवन है, तो ई एफ जो है वो पैरेलल होगा डी सी के भी। हमने डी सी को टारगेट किया था तो आप उसको भी कह सकते हो कि भाई उसके भी पैरेलल होगा।